आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं गर्भावस्था के दौरान काली मिर्च खाने से आपको क्या फ़ायदा हो सकता है और क्या नुकसान हो सकता है। काली मिर्च को पोषक तत्वों से भरपूर माना जाता है, लेकिन प्रेगनेंसी में इसे खाना कितना सेफ़ है ये आपको पहले ही जान लेना चाहिए। यहाँ हम आपको बताने जा रहे हैं कि गर्भवती महिलाओं को काली मिर्च खानी चाहिए या फिर नहीं, और इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। अगर हमारी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। मैं बहुत मेहनत से वीडियो बनाती हूँ और आप लोग लाइक नहीं करते तो एक लाइक ज़रूर कर दें। प्रेगनेंसी के दौरान कई महिलाओं को स्पाइसी खाने की ललक होती है, जो कि बिल्कुल भी नॉर्मल है, लेकिन इस समय ज़्यादा मसालेदार खाना खाने से मना किया जाता है। गर्भावस्था में हरी मिर्च और लाल मिर्च खाने से एसिडिटी, सीने में जलन और पाचन संबंधी अन्य समस्याएं हो सकती है, इसलिए इस दौरान इन्हें न खाने की सलाह दी जाती है। इसके बाद नाम आता है काली मिर्च का। इसमें औषधीय गुण होते हैं और यह सेहत के लिए लाभकारी होते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी की बात है तो आपको छोटी सी लापरवाही भी बरतनी चाहिए। इसलिए अपनी प्रेगनेंसी डाइट में काली मिर्च को शामिल करने से पहले आप ये जान लें कि इसे खाना सुरक्षित है या फिर नहीं। सबसे पहले तो आप यह जान लें कि गर्भवती महिलाएं काली मिर्च खा सकती हैं या नहीं। इसका जवाब है, गर्भावस्था में काली मिर्च खाना सुरक्षित रहता है, लेकिन इसे सीमित मात्रा में ही खाना चाहिए। किसी अन्य फूड की तरह अगर आप सीमित मात्रा में इसे खाते हैं तो ये आपके लिए सेफ़ है। अगर आप इसे ज़्यादा मात्रा में खाते हैं तो ये नुकसान कर सकता है। आप इसे जीरा पाउडर के साथ मिलाकर या फलों या फिर सलाद पर डालकर खा सकते हैं। काली मिर्च को ज़्यादा खाने से एसिडिटी, अपच और सीने में जलन हो सकती है। काली मिर्च इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करती है। प्रेगनेंसी के दौरान खाने में रोज़ कुछ मात्रा में काली मिर्च लेने से यह नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर का काम करती है। इसके अलावा अगर आप काली मिर्च गर्भावस्था के दौरान खाती हैं तो ये आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाती है। गर्भावस्था में एसिडिटी, अपच और सीने में जलन हो सकती है। खाने में काली मिर्च को शामिल करने से इस तरह की समस्याएं कम आती हैं। गर्भावस्था में खांसी और जुकाम हो जाए तो आप घरेलू नुस्खे के तौर पर अपने खाने में काली मिर्च को शामिल करें। सूप में काली मिर्च डालकर पीने से जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। इसके अलावा काली मिर्च डिप्रेशन से लड़ने में भी मदद करती है और ब्लड प्रेशर लेवल को भी कंट्रोल में रखती है। थोड़ी मात्रा में खाने में काली मिर्च डालने से कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन यह गर्भवती महिलाओं को नुकसान पहुंचा सकती है। इसकी वजह से पाचन संबंधी परेशानियां भी हो सकती है और जो आगे चलकर आपको दिक्कत दे सकती है। इसलिए ध्यान रहे कि काली मिर्च का इस्तेमाल करें, लेकिन सीमित मात्रा में करें। आप इसके नुकसान भी जान लीजिए। कुछ महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान कुछ तरह के फूड से एलर्जी हो जाती है। इसमें एक काली मिर्च भी हो सकती है। कुछ लोगों को काली मिर्च खाने से पेट या गले में जलन हो सकती है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान अपच और सीने में जलन जैसी परेशानियां पहले से ही रहती है, इससे दिक्कत ज़्यादा बढ़ सकती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद।